पवित्ता से भरा हुआ है कुम्ब नगरी का संगम अब बस यहीं रम गया है मेरा मन जी हाँ, आज हम आपको एक ऐसी जगा लेके चलेंगे जो कि भारत में महातीरत माना जाता है उत्तर भारत के उत्तर प्रदेश शहर में बसी एक छोटी सी नगरी है प्रियागराज जहाँ पे भारत की तीनों सबसे पूजनिय नदी यमना, गंगा और सरस्वती का महा त्रिवेडी संगम होता है माना जाता है कि इस त्रिवेडी संगम के सिर्फ सनान करने मातर से आपके सारे पाप धुल जाते है तो आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे त्रिवेडी संगम नगरी प्रियागराज की 10 सबसे ज़ादा मशूर जगाए और यदि आप प्रियागराज जा रहे हैं तो आपको ये जगा जरूर घूमनी चाहिए हम आपको इस वीडियो में बताएंगे उन जगाओं की टाइमिंग महा की टिकेट्स कितने की हैं महा की क्या-क्या माननेता हैं और उन जगाओं की वो सारी बाते जो आपको जानने जरूरी हैं और साथ ही में हम आपको ये भी बताएंगे कि प्रियागराज के नक्षे में इन सारी जगाओं की लोकेशन क्या-क्या है तो हमारी वीडियो अंतर तक देखने और यदि आप नहीं है तो हमारा चैनल जरू सब्सक्राइब करें बस दवाईए लाग बटन और इसे के साथ दवाईए घंटे का निशान सोमेश्वर महादेव मंदिर प्यागराज के एक प्राचीन मंदिर है जो की एरल घाट पे स्थित है ऐसी माननेता है कि यह मंदिर चंद्रदेव द्वारा स्थापित किया गया था राजा दक्ष प्रजापती दुवारा दिये गए काया श्राप से मुक्त होने के लिए जिससे चंद्रमा कुरोप हो गए थे और श्राप से मुक्त होने के लिए उन्होंने इस मंदिर को स्थापित किया सावन के महीने में हजारों की दादात में शरधालू यहां आकर पूजा अर्चना करते हैं जिसमें महामुर्तिंजय जाप और रुद्रविशेक होता है जिससे आपको आपके शरीर के सारे रोगों से मुक्ति मिल जाती है इस मंदिर में आने की कोई फीस नहीं है और यह मंदिर 24 घंटे खुला होता है इस मंदिर में आने का सबसे सही समय है सावन के महीने में बसंत पंचमी के दिन आना क्योंकि इस दिन यहां पे आना बहुत शुमाना जाता है लेकिन यहां पे उस दिन आपको बहुत भीड मिल सकत इससे पहले जो यहां पे ब्रिज था वो अंग्रेजों ने बनवाया था न्यू यमना ब्रिज की कुल लंबाई है 1510 मीटर और ये 260 मीटर चौड़ा है और यहां के लोकल्स इसको नया पूल या फिर नाईनी बुल के नाम से भी जानते हैं और सबसे जादा कॉन्टरिश्षर पूल है ये तो जब इसका इनाउग्रेशन का टाइम था तो उनके बीच मतलब दोनों पार्टिस की बीच में लड़ाई हो गही थे में आपको बहुत आनन्द आएगा नमबर आठ आनन्द भवन आनन्द भवन जिसका नाम हमारे पूर्व प्रधान मंत्री श्री जवाल लाल नहरू के नाम पे रखा गया है और यह प्रियागराज में उस्थित नहरू परिवार का घर माना जाता है आनन्द भवन 1979 में बनवाया गया था जो की मैनेज किया जाता है जवाल लार नहरू मैमोरिल फंड के दुआरा यह वो ही जगा है जहां इंदरा गांदी जी ने अपना बचपन बिताया था और आनन्द भवन का मतलब होता है खुशियों का घर आनन्द भवन प्रियागराज की एक टॉप अट्रेक्शन में से माना जाता है यहां आने की टिकेट आपको पड़ेगी सत्तो रुपे की और पांच साल से छोटे बच्चों के लिए यह जगा फ्री है आनन्द भवन आने की टाइमिंग है सुबा साड़े नौ बजे से लेकर शाम को पांच बजे तक लेकिन यहां आने का सबसे स़ई समय है प्राते कल प्रियागराज फोट प्रियागराज रिल्वे स्टेशन से आठ किलोमेटर दूर अकबर के दुआरा बसाया गया है प्रियागराज फोट प्रियागराज फोट इलाबाद किले के नाम से भी बहुत मशूर है यमना नदी के किनारे पे फैला इलाबाद किला इलाबाद की पौराणिक अतीत की वीर गाथा को बयां करता है ऐसा कहा जाता है कि इस किले को बनाने में तकरीबन 45 साल लगे थे और यह किला बनाया गया था 1583 में आज के समय में इस किले का जाधतर हिस्सा भारतिय सीना के द्वारा इस्तमाल किया जाता है और भारतिय सीना की कई रेजिमिंट इसी किले के अंदर स्थित हैं माना जाता है कि जब यह फोर्ट बिटिशस के कबजे में था तो उन्होंने अपनी सहुलियत के हसाब से इस फोर्ट में बहुत जादा बदलाव किये थे। प्रियागराज फोर्ट के अंदर भी बहुत सारी घूमने के जगाएं हैं जहां परियतक जा सकते हैं जैसे यहां का पतालपुरी मंदर, अशोक पिलर या मरियम उस जमानी का किला। इलहाबाद फोर्ट या प्रियागराज फोर्ट में आने की कोई फीज नहीं है और यहां आने की टाइमिंग है सुबह साथ बज़े से लेकर शाम को च्छे बज़े तक। त्रिवेणी संगम का सनान करिये और दशन करिये पतालपुरी के। प्रियागराज का गिर्जाघर जिसका नाम है All St. Cathedral यहां के लोकल्स में यह गिर्जाघर पत्थर वाले गिर्जाघर के नाम से भी मशूर है All St. Cathedral का डिजाइन तेरवी सदी के Gothic Churches पे बना हुआ है जो की यूरोप में मिलते हैं यहां चर्च डिजाइन किया था बिटिश आर्किटेक्चर सर विलियम एमर्सन ने जिसने कॉलकता का विक्टोरिया मैमोरियल भी डिजाइन किया है All St. Cathedral बना है मार्वल और कांच से यहां चर्च तकरीबन 1250 स्क्वार मिटर में फैला हुआ है और यह कलोनियन इंडिया की सबसे बेश कीमती इमारत है All St. Cathedral में जाने की कोई फीस नहीं है और इसकी टाइमिंग है सुबा साड़े आट बजे से लेकर शाम को पांच बजे तक और यहां चर्च घुमने में आपको लगेगा तकरीबन एगंटा कहते हैं कि यह थियास कभी नहीं बुलाया जा सकता और खुसरो बाग उसी की निशानी है जैसे अकबर और उसके बेटे सलीम की कभी नहीं बनी वैसे ही जहांगीर और उसके बेटे खुसरो की कभी नहीं बनी खुसरो बाग मुगलों की बेश कीमती धरोर में से एक है ये परियोटो को के दुवारा प्रियाग राज की बहुत जादा विजिट किया जाने वाली जगा है इसी बाग में राजकुमार खुसरो और सुल्तान बेगम की कबरे आपको मिलेंगी खुसरो बाग से संबंदित यह लाइने बहुत मशूर है याद है सारी वो एशो अराम उर्फ फरकत के मजे दिल लगी भुला नहीं पाएंगे उल्फत के मजे माना जाता है कि यहाँ पे राजकुमार खुसरो को बंदी बना के रखा गया था जब उन्होंने सबसे पहली बार अपने पिता जहागीर से बगावत की थी और इसी बाग से भागते वे खुसरो की हत्या कर दी गई थी उनके भाई खुर्रम दौरा जो की जहाँगीर के तीसरे बेटे थे खुसरो बाग को घूमने अगर आप आते हैं तो यहाँ की तीनों कबरे और तीनों टॉंप आप जरूर देखना खुसरो बाग आने की टैमिंग है सुबा 7 बजे से लेकर शाम को 7 बजे तक और यहाँ आने की कोई भी फीस नहीं लगती हाला कि यहाँ आने का सबसे सही समय है शाम की समय जो की ललिता देवी मंदिर और माधेशवरी देवी मंदिर के नाम से ही मशूर है एक क्यावन शक्ती पीटों में एक मंदिर है आलोपी देवी मंदिर माना जाता है कि जब शिप जी माता सती का मृत शरीर लेकर घूम रहे थे तो विश्णु जी ने अपने सुदर्शन चक्र से माता सती के शरीर के एक क्यावन हिससे कर दिये जो कि धर्ती पे अलग लग जगा पे गिर गए जिन जिन जगावन पे माता सती के ये शरीर के हिससे गिरे उन जगावन पे बन गए शक्ती पीट आलोपी देवी मंदर की खास बात यह है कि यहाँ पर माता की कोई मूर्ती नहीं है यहाँ की मूर्ती निराकार है और यहाँ पर मूर्ती की बजाए जूले की पूजा की जाती है और इसी जूले को पनाये जाते हैं माता के वस्त्र कहा जाता है कि इसी जूले के नीचे वो कुंड है जहाँ पे माता का दाइना हाथ आके विलुप्त हो गया था आलोपी देवी मंदिर आने की कोई टिकेट नहीं है और यहाँ की टाइमिंग है सुबाद 6 बजे से लेकर शाम को 8 बजे तक और इस मंदिर में सबसे ज़्यादा भीड होती है मंगलवार को नमबर 3 चंदर शेखराजाद पार्क प्रियागराज के दिल में बसा हुआ 133 एकड़ बड़ा है चंदर शेखराजाद पार्क यहाँ पार्क 1870 में बनाया गया था जब अंग्रेजी हुकूमत के प्रिंस एल्फरड भारत आये थे इसलिए इस पार्क का नाम पहले था एल्फरड पार्क फिर इसका नाम पढ़ा चंदर शेखराजाद पार्क जब 27 फरवरी 1931 में भारत के सुतंतरता सैनानी शिरी चंदर शेखराजाज जी इस पार्क में अंग्रेजों से लड़ते वे शहीद हो गए थे तब ही से इस पार्क का नाम है चंदर शेखराजाजाद पार्क इस पार्क की बनावट कुछ इस ठरीके से है इस पार्क में है 6 गेट, पार्क की एंट्री आप किसी भी गेट से कर सकते हैं और पार्क में वो जगा जहाँ पर चंदरशेखर अजाद जी शहीद हुए थे वहाँ चंदरशेखर अजाद जी की समारक बनी हुई है इस एक पार्क में पढ़ता है अलाबाद म्यूजियम इसी म्यूजियम में रखी गई है बुखारा बुखारा उस बंदूग का नाम है जिससे चंदरशेकर अजाद जी ने अंग्रेजों का मुकाबला किया था और इसी बंदूग से उन्होंने खुद को गोली मारी थी नमबर दो लेटे हुए हनवान जी का मंदर प्रियागराज के त्रिवेडी संगम से सिर्फ 500 मीटर दूर है लेटे हुए हनवान जी का मंदर बड़े हनवान जी का यह मंदर किले वाले हनवान जी और लेटे वे हनवान जी के नाम से भी बहुत मशूर है जो भी भक्त जन त्रिवेडी संगम पे इसनान करता है वो लेटे वाले हनवान जी के दर्शन जरूर करता है कहा जाता है कि सच्चे मन से यहाँ पे जो भी मांगो वो मुराद जरूर पूरी होती है बड़े हनवान जी का जिकर पुराणों में भी किया गया है दुनिया भर में अकेली ऐसी जगा है जहाँ हनवान जी की लेटीवी प्रतिमा है हनुआ जी के बाय पॉँँ के नीचे कांतादेवी और दाय पॉँँ के नीचे अहीरावड दबे हुए हैं हनुआ जी की यह پ्रतिमा लेटी हुई क्यूं है इसके बारे में कई सारी माननेताएं हैं जिसमें पहली है कि लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद हनवान जी ने यहाँ पर आके विश्राम किया था और वै यहीं घहरी नींद में चले गए थे इसलिए हाँ पर हनवान जी की लेटी भी पृतिमा है दूसरी माननेता ये है कि जब हनवान जी सूर्य देव से अपनी शिक्षा प्राप्त करके आए तब उन्होंने सूर्य देव से गुरु दक्षणा मांगने को कहा सूर्य देव ने कहा कि त्रेता युग में श्री राम, माता सीता और लक्ष्मन जी वनवास काटेंगे और उनको वन में किसी तरीकी की दिक्कत ना हो इसका ख्याल हनुमान जी रखेंगे और यही होगी उनकी गुरु दक्षणा तो जब हनुमान जी राम जी के वनवास के दौरार उनकी सेवा करने चले गए तो राम जी को चिंता हो गई, हनवान जी इतने तेजस्वी हैं कि सारे असुरों का संगार वो अकेले ही कर देंगे अगर ऐसा हुआ तो विश्णु जी के अफ्तार राम जी के जनम लेने का उदेश्य खतम हो जाएगा इसलिए राम जी ने हनवान जी को यहाँ पर सुला दिया और वो एक बहुत ही घहरी निंद्रा में चले गए इसलिए यहाँ हनवान जी की लेटी हुई प्रतिमा है लेटे हुए हनवान जी के मंदिर की कोई entry ticket नहीं है और यहाँ आने की timing है सुबा साड़े पांच बजे से लेकर दुपहर को दो बजे तक और शाम को पांच बजे से लेकर रात को आठ बजे तक और इस मंदिर में भी सबसे भीड़ वाला समय होता है मंगलवार का संस्कृत में संगम का मतलब होता है मिलाब और यह है वो जगाह है जहाँ पे भारत की सबसे बड़ी तीन नदियों का मिलाप होता है गंगा, जमना और अद्रिश्य सरस्वती हाला कि सरस्वती नदी अद्रिश्य नदी है लेकिन फिर भी यहाँ पे हर 6 साल में कुम्प और हर 12 साल में महा कुम्प मेला लगता है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी गैदरिंग होती है हर 12 साल में आयोजित किये जाने वाले इस मेले में तकरीबन 10 करोड लोग हिस्सा लेते हैं और ये प्रथा 2000 साल पुरानी है कहा जाता है कि इस मेले में इतने लोग होते हैं कि सारे लोग एक साथ देखने के लिए आपको स्पेस में जाना पड़ेगा त्रिवेडी संगम में आने की कोई फीस नहीं है और यह घाट 24 घंटे खुला होता है लेकिन यहां आने का सबसे सही समय है सुबा सुबा प्राते काल तो यह थी प्रियागराच की 10 वो जगाएं जो आपको जरूर घूमनी चाहिए इन सारे जगाओं के exact location हमने google map पे mark करके एक list बना दी है और इस list का link आपको हमारे description में मिल जाएगा तो अगर आप उनके exact location जानना चाहते हैं तो वो list खोल के देख सकते हैं हमें आशा है आपको वीडियो पसंद आई है अगर पसंद आई है तो like का बटन जरूर दबाएं और यदि आप नहीं है तो हमारा channel जरूर सब्सक्काइब करें बस दबाएं लाल बटन और उसे के साथ दबाएं घंटे का निशान और यदि आप ऐसे ही प्रियागराज की पूरी travel guide चाते हैं तो हमारा channel जरूर करें जहां पे आपको domestic और international destinations की travel guide मिलेंगी और हमारी इस series की बाकी वीडियो भी जरूर देखना जिसका link आपको हमारे cards और description में मिल जाएगा So it was very nice to be with you again, be well, नमस्ते